सोयाबीन की कीमतें तीन साल के निचले स्तर पर। सोयाबीन बाजार में स्टॉकिस्ट सक्रिय क्यों नहीं, आइए जानते हैं। पिछले दो सप्ताह से सोयाबीन की कीमतें स्थिर हैं। वैश्विक सोयाबीन उत्पादन में वृद्धि के कारण हेज फंड यानी सोयाबीन बाजार में निवेश कम हो गया है। इससे अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोयाबीन की बिक्री बढ़ गई है। इससे कीमतें पिछले तीन साल के निचले स्तर पर जा पहुँची हैं। ये दबाव हमारे देश में भी देखने को मिल रहा है। देश में सोयाबीन का स्टॉक भी नहीं है, इसलिए कीमतों में ज़्यादा उतार चढ़ाव फिलहाल देखने को नहीं मिल रहा। देश की मंडियों में सोयाबीन की आवक अभी बनी हुई है। उद्योग जगत कह रहा है कि हर दिन कम से कम डेढ़ लाख क्विंटल सोयाबीन की आवक हो रही है। हालाँकि इस साल देश में उत्पादन कम हुआ है, लेकिन कई किसानों और व्यापारियों के पास पिछले सीजन का सोयाबीन है, इसीलिए इंडस्ट्री कह रही है कि बाजार में सप्लाई ज़्यादा है और इसका दबाव देश के बाजार पर भी देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में मंदी का दबाव भी कीमतों पर देखा जा रहा है। फिलहाल देश में सोयाबीन की औसत कीमत 4300 से 4600 रुपये है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में खाद्य तेल की कीमतें गिरी हैं और कीमतें जो पहले से ही कम थी फिर से कम हो चुकी हैं। भारत सरकार ने आयात शुल्क भी कम कर दिया, इससे तेल पर दबाव लगातार बना हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में सोया मील सस्ता होने के कारण देश से निर्यात होने वाले सोयाबीन को अच्छी कीमत नहीं मिल पा रही। भले ही हमारे देश का सोया सप्लीमेंट गैर जीएम है, लेकिन इसे उम्मीद के मुताबिक प्रीमियम मूल्य नहीं मिलता या विक्रेता उतना प्रीमियम नहीं ले पाते। इसका असर हमारे सोयाबीन उत्पादकों पर भी पड़ रहा है। वहीं विश्व बाजार में सोयाबीन की कीमतों में गिरावट के दो मेन कारण हैं। पहला है बढ़ी हुई सप्लाई और दूसरा है बढ़ी हुई हेज फंड की बिक्री। वैश्विक सोयाबीन बाजार में निराशा का माहौल है। इस साल अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में सोयाबीन की सप्लाई बढ़ी हुई है, यानी दुनिया की तमाम अहम संस्थाओं ने अनुमान जताया है कि इस साल दुनिया में सोयाबीन का उत्पादन बढ़ेगा। तीनों टीएपी देशों ने वैश्विक सोयाबीन उत्पादन में अपना प्रभुत्व बनाए रखा है। ब्राजील का उत्पादन पिछले साल से कम रहेगा, लेकिन अर्जेंटीना में पिछले साल की तुलना में दोगुना उत्पादन होने की उम्मीद है। कुल वैश्विक सोयाबीन उत्पादन का 80 फीसद हिस्सा ब्राजील, अमेरिका और अर्जेंटीना नामक तीनों देशों का है। सोयाबीन के मुख्य उपभोक्ता चीन की हिस्सेदारी केवल पाँच फीसद है। ब्राजील में पिछले सीजन में रिकॉर्ड उत्पादन हुआ था और इस प्रकार ब्राजील का सोयाबीन निर्यात उनतीस फीसद बढ़ गया, जबकि अमेरिका का निर्यात चौदह फीसदी घटा, क्योंकि ब्राजील में जैसे जैसे उत्पादन बढ़ता है कीमतें घटती जाती हैं और इससे निर्यात बढ़ा। अमेरिका और ब्राजील से सोयाबीन का निर्यात वैश्विक निर्यात का लगभग अस्सी फीसद है।
वहीं सप्लाई बढ़ने के कारण अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में हेज फंड यानी सोयाबीन के शेयरों में निवेश करने वाली कंपनियां अब बाहर निकल रही हैं, क्योंकि सोयाबीन को कोई फायदा नहीं हो रहा। इससे अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में सोयाबीन की बिक्री बढ़ी हुई नजर आ रही है, जिसका सीधा असर सोयाबीन की कीमतों पर फिलहाल पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। Bureau report, market times TV.